गुड मने इस टुडेएंट दीर स्टुडेएंट आज हमारे टान जहें हो मैथमेटिक्स का, so we study your mathematics books and we sought out question of this book, so let's see what is today's work. स्टुडेएंट अब तक हम हमारी वेतिक mathematics के question solve कर रहे थे हैं, उसमें हमने हमारी जो 4.1 एसके कुछ question किया थे, इतने question हमारे ही हो चुकित है last video में I hope आपने उन वीडियो अच्छे से समझा होगा और question को understand किया होगा और आपने इनको note book में किया होगा और complimentary digit दोनों के साथ में करना है हमने question किया है तो I hope हमें ज्यादा difficulties फील नहीं होगी तो हम इसको directly कर सकते हैं तो यहां देखिए हमें 2 में से 6 को less करना है 2 में से 6 को less कैसे करेंगे क्योंकि यह हो नहीं सकता क्योंकि उपर छोटा number है नीचे क्या है बड़ा number है तो क्या करेंग सेकेंड अब यह कितना हो गए new lane 1 न्यूनेन है तो इसका मतलब 1 less करना है तो 1 less करते हैं तो कितना हो गया 5 5 में से 3 less किया तो कितना 2 तो हमारा answer 2 आच चुक है अब इसने इससे कुछ लिया नहीं है तो यह ऐसा हो जाएगा 1 में से 5 less करते हैं तो नहीं हो सकता तो 1 carry लेक्ष तो 1 क्या गरेगा 4 से carry लेक्षिए अगर carry जब लेक्षिए आता तो यहां union का mark और क्या करता है 11 11 में से 5 less करते हैं तो 6 अब यह कितना था 3 3 में से 2 less करते हैं तो कितना होता है 1 तो यह हमारा question जो है पूरवेन की method से हुआ एक का union पूरवेन की method से हो गया अब हमें जो second method apply करना वो क्या है complimentary digit का अब देखिए इसकी steps होती तो यहां लिखेंगे step number 1 पहले हम इनको compare करेंगे तो 2 और 6 है अब इनको compare करते हैं तो बड़ा कौन से 6 है तो हमारा greater than का mark आ गया तो यह हमारा first step compare का हो गया अब हमें करना add क्या करना है हमें जो 6 की complimentary digit है वो कितनी है 4 होता हम हमें 4 लिखा नीचे जो number है इसकी complimentary digit हमें हमेंसा निकालनी होती है तो 6 ही complimentary digit हो गई 4 अब यहां हमें mention करना है कि 4 क्या है तो हमें आ लिखेंगे complimentary कॉम्प्लिमेंट्री डिजिट ओफ 6 हो गया अब इस फॉर को add किसमें करना है इसको हमें करना है तू के अंदर अब टू क्या है तू हमारा है किसका हमारा पूरवेन है लिखेंगे पूरवेन किसका 6 तो टू जो है हमारा किसका पूरवेन है 6 का तो यहां यह कोस्ट को और बनाएंगे ब्रेकेट बनाएंगे इसमें लिखेंगे put on put on एक का new name एक का new name एक का new name एक का new name मार्क और किस पर लगाएंगे 6 का फर्स स्टेप को complete करें तो 6 के ऊपर हम एक का new name का मार्क लगाएंगे तो 6 और नीचे हमने का new name का मार्क अब यह क्या था 6 क्या था पूरवेन कि पूरवेन आ ओफ टू का क्या था यह पूरवेन अब यह हमारा फस्स में थड़ हो चुका है अब हम करेंगे एडिशिन वाला गाम तो 4 एड किया हमने किसमें 2 में तो 4 में 2 एड करते हैं इतना आता है हमारा आंसर 6 जो कि हमारा आंसर यहां आ चुग है इस परकार से हम कॉंप्लिमेंटर से इसको चेक आउट कर दें अब सेकिंड स्टेप है इसकेंड क्या था 5 अच्छी से बता क्योंकि इसने केरी दी थी नुनियन कमार गया तो 5 में से टू लेस करते हैं पहले इंको कंपेर करेंगे तो या तो आप इस प्रकार से कर सकते हो या फिर आप ऐसे कर सकते हो अब इसमें देखिए इसमें भी यह वाला नमर बढ़ा है औ आपका नुनियन यहीं 5 में से 1 लेस किया था तो 6 में से 5 तो 5 आपका नुनियन अब देखिए बच्छों यह सो चींपल सा में थाड आपने इसको चैसे कर लिए 5 में से 3 लेस करते हैं तो कितना आता है तो आपका आंसर तो यह आपका अपका हो गया second step जो हमारा आंसर कॉल् अब वापस से देखिए थाइड क्या है वन अब वन में से हमें फाइफ लेस करना नहीं हो सकता तो हमने 11 किया था तो वही क्या गरेंगा फाइफ की कॉम्प्लिमेंटरी कितनी होती है एड फाइफ बचों यह करने से पहले यह बात की स्टेप इससे पहले हम कंपेर मिस कर रहे हैं से थर्डी स्टेज में सला जा रहे हैं यहां भी मैं थर्डी स्टेप लिख देती हूं ताकि अपने को कन्फूजन ना रहे हैं थर्डी स्टेप का जो सेकिंड पार्ट हो दें कि एड एड फाइफ का फाइफ का कॉम्प्लिमेंटरी कितना होता है फाइफ तुमने लिख तब देखिए, add five complimentary digit of five, यह five क्या है, यह five इस वाले five के complimentary है, तो आपने लिखा इसको अच्छे से, अब इसको add किसमे करना one में, तो हम करेंगे इसको अब जो method था put on, अब इसका जो one का पुर्वेन, sorry new name है, वो कहां लगाएंगे हम four के उपर, तो यहां bracket में लिखेंगे put on, put four, four के नीचे हम new name का mark लगाएंगे, अब four क्या है, four is, पुर्वेन of, four क्या है, पुर्वेन, पुर्वेन of one, यानि यह क्या है, one का पुर्वेन कोन है, four, तो यह हमारे इतना step को चुकर, अब हम इनको add करेंगे, five में अगर one add करते हैं, तो कितना आता है, five में one add करने पे आत six, तो यह हमारा answer आच चुका है, six, मुझा उमीद आपको अच्छी से समझ में आया होगा, अब अपना जो last step है, वो देखी क्या है, fourth step, fourth step में क्या करेंगे हम, यह कितना है, four, नीचे लगाएंगे, four, new name है, फिर नीचे two, अब इसको या तो हमेंसे करेंगे, तो यह इस तर question number seven, जो मैंने समझ रीपीट करना है, question number eight, question number nine, question ten, यह इतने question आज का homework, आपका union का रहेगा, तो आज आज का क्या homework रहेगा, आपको मैंने seven question, अच्छी से समझ जाया, eight, nine, ten, seven तो आपको करना है, जो कि मैंने आपको अच्छी से समझा दिया, eight, nine, nin показ आपको क्या करने हैं तो मुझे उमीद आपको यह समझ में आ गया होगा फिर भी अगर एकका नुने पुरवेन में अगर आपको कहीं कन्फूजन है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हों और बचो अब हम नेक्स्ट वीडियो करें सोरी नेक्स एक्ससाइज करेंगे नेक् आपको कुछ होंवर्क देते हैं तो देखिए क्या है हमारा नेक्स्ट तो अब हमारी एक्ससाइजे सेकीन यानी 4.2 अब इसका क्योशन देखिए सब्ट्रेंग डी फोलाइं बाइ यूसिंग एका दिकेन पुरवेन एंड कॉम्प्लिमेंटरी डिजिट आपको एका दिकेन हैं लेकिन हमें क्या करा हैं इनको सॉल्व करने ताकि हमें अच्छे से समझ में आ सके तो देखिए हमारा फर्स्स क्या है टू डबल जीरो में से लेस करना में बन डू त्री तो इसी क्योशन को आपको मैं नोर्बुफ में सॉल्व करके अच्छे से अंडिस्टेंड करवात complementary digital तो हेहां क्या कि हमने 0 में से तूर्स करते हैं तो जिघेरा में से 2 मेंAST हो नहीं सकता तो जिघेरा से टूरस नहीं हो सकता थो हम क्या करेंगे हम करinek करेंगे करी में peso करिये तो यह कितना हो लगी 10 तेन में सेuks 1 करते हैं तो देखिए यह मैंने आपको बता है जीरो में से टू लेस करना तो नहीं हो सकता तो क्या करेगा इसे केरी लेगा लेकिन ये खुदी पहले से जीरो है तो ये क्या करेगा टू से केरी लेगा तो ये भी नाइन हो गया पर ये कितना हो गया 10 अब 10 में से 2 हम अच्छे से लेस क सकते तो 10 में स्नलेश दोलर टो के टना devam 8 किया है इसने केडी एक ली है तो जिस वी डिजिट से ली है उस नीचे वाली डिजिट पे म्σιं क्या रहें गरां सक नीचे लगादेते प्लेंगि खिकशा लाइस करें diversity लेकिन अधिकेन है तो अधिकेन में जिस नंबर से केरी लिए जाते हैं उसे जस्ट नीचे वाली डिजिट के ऊपर हम अधिकेन का मार्क लगाते हैं तो यह हमने अच्छी से कर लिया अब यह कितना हो गया यह 9 और यह 4 तो यह फर्स स्टेप हमारा हो चुका है अब सेकिंड क अब इसको हम करेंगे कॉंप्लिमेंटरी डिजिट से तो फर्स स्टेप करेंगे हम फर्स स्टेप करेंगे हम फर्स स्टेप करने से पहले हम इन दोनों को कंपेर करते हैं तो जीरो और टू जीरो टू में से ग्रेटर कोन है ग्रेटर हमारा टू है तो मार्क आ गया अब हम करेंगे इसकी स्टेप तो हम करेंगे एड क्या एड करेंगे टू का कॉंप्लिमेंटरी क्या होता है टू का होता है एड करना क 2, 2 की complimentary है, अब आगे लिखेंगे, हम किस, इस add को किस में add करना है, इसको हमें करना है, 0 में, तो हमें लिखेंगे, यहां 0, अब क्या है, अब हमें करना है, next and, put, put, एका दिखेंग, एका, हमें एका दिखेंग, दिखना है, तो देखिए, एका दिखेंग, किस पे लगाना, ए हमार जोरो प्रोन हम न हम लगा हुए अब 3 क्या था 3 सब्सक्राइब सबस्क्राइब सब्सक्राइब यानि zero का पूरवेन न था यह इतना हो चुका है अब हम करेंगे edition वाला 8 में क्या करेंगे हम 8 में हम 0 एड गरते हैं तो answer क्या था हमारा 8 हो गया first step हमारी हो चुकी यहां तक हमारा answer आ गया second step करते हैं second step करते हैं तो दोनों को compare करते हैं 0 और 3 को compare किया के ओपर एका दिकैंगा मार्क लगाए या फिर जीर्व और पॉर्ट के के मार्क लगते हैं क्या बनें लेखा है आप इन दोनों में ग्रेटर कोन है ट्री यहां भी यह हैं ग्रेटर ट्रिस बाद आप यह ससे की Gew citrusर हैं लिखेंगे के अब क्या एड़ करना है आप 4 है तो 4 का complimentary क्या होता है अधिकैन है इसके उपर अधिकैन है तो यह complimentary क्या होता है 4 का complimentary होता है 6 हमने लिखा सी complimentary digit of डिजिट किसका कॉम्लिमेंटरी यह है आपका फोर का लिखा हमें किसमें एड करना हमें इस वाली जिरो में एड करना तो जिरो अब क्या करते हैं अब लिखेंगे हम एंड पुट एका दिकें एका दिकें मार्क ओन अब देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें सिक्स अब आगे थाड़ स्टेप देखेंगे हो गया हमारा थाड़ स्टेप हमें इसको करना है तो यह टू था टू और वन अब इसको पेर करना है गंपेर करना है तो बचले यहां सोरी यह अबने अधिकेन का मार्क लगाया था हम ढविए सोरी इस लाइन भी कट दिस वी हमने लिखा अब इनको compare करना है तो क्या है equal है अब या फिर हम ऐसे कर सकते हैं टू और टू इकवल आ गया तो आपका आउसर क्या रहेगा टू में से टू लेस किया तो जी वच्छो यह जो अधिकेन का मार्क था हमने वन की उपर लगाया तो जो हमारा अभी कोशन सोट हो नहीं सकता तो केडी किसे लिए से केडी लिए तो जीरो से अब जीरो ने किसे लिए थी तू से यह तो यह तो बाद चुका यह जो इक यह एक्सेसाइज के क्योशन आंसर देखे, आपको क्या करने वह देखिए, तो हाज आपको हमवर्क में करने question 1,2,3,4,5 ये question आपको नौर्डू में करने, मैंने 1st question आपको समझा दिया, 2nd,3rd,4th,5th आपको नौर्डू में करने, सारे जीटी सेम question, कोई difficulty वाली बात नहीं, सारे यही है आपको लागन करना है और आपको तो त्री और फॉर्वरक का रहेगा तो आज आपने क्या है सब्ट्रेक्शन किया किस्से एकान उनियन से और ईकादिखेंन पूर्वें से यह दोनों क्याई साथ आप मेरा में परपस यह था कि आप आपको दोनों जब क्योशन साथ में आई तो आप किस परकार से को कंपेर करके कर सकते हों यही आज आज आपका homework रहेगा I hope you understand this video and thank you for watching this wonderful video like comment and share this video and next video में हम हमारे जो आगी के क्योशन उनको sort out करेंगे Thank you for again thank you for watching this video have a nice day thank you so much